वास्तु की अनुसार घर में घड़ी और कैलेंडर लगाने की दिशा घड़ी, सबसे उत्तम दिशा, पूर्व दिशा, अन्ये शुप दिशा, उत्तर दिशा, अशुप दिशा, दक्षिन दिशा, पश्चिम दिशा, दक्षिन पश्चिम दिशा, उत्तर पश्चिम दिशा ध्यान दे, घड़ी को दीवार से कम से कम एक इंच दूर लगाएं घड़ी का आकार घर के अनुपात में होना चाहिए तूटी हुई या बंद घड़ी को घर में नहीं रखना चाहिए घड़ी को मुख्य द्वार के सामने नहीं लगाना चाहिए घड़ी को सोने के कमरे में भी नहीं लगाना चाहिए कैलेंडर सबसे उत्तम दिशा, पूर्व दिशा, अन्य शुप दिशा, उत्तर दिशा, अशुप दिशा, दक्षिन दिशा, पश्चिम दिशा, दक्षिन पश्चिम दिशा, उत्तर पश्चिम दिशा ध्यान दे, कैलेंडर को दीवार से कम से कम एक इंच दूर लगाएं कैलेंडर पर भगवान या देवी देवताओं की तस्वीरे नहीं होनी चाहिए पुराने या फटे हुए कैलेंडर को घर में नहीं रखना चाहिए कैलेंडर को मुख्य द्वार के सामने नहीं लगाना चाहिए कैलेंडर को सोने के कमरे में भी नहीं लगाना चाहिए अतिरिक्त सुझाव घड़ी और कैलेंडर को घर में सकारात्मक उर्जा लाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है इनको लगाते समय इनकी दिशा का ध्यान रखना महत्वोपूर्ण है अगर आप वास्तु शास्त के बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप किसी वास्तु विशेशगे से सला ले सकते हैं